नमस्ते, मैं Rajesh Naruka, assistant professor history, government college Kekri, इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ। B A part first के सेकेंड पेपर प्राचीन भारत का इतिहास में मौर्य वंश के बारे में अध्ययन किया जा रहा है और मौर्य वंश के शासक अशोक के बारे में पिछले वीडियो में बताया गया था। अशोक पहला भारतीय सम्राट था जिसे अशोक महान के नाम से संबोधित किया जाता है और मुख्यतः इसीलिए क्योंकि अशोक पहला शासक था जिसने अपनी प्रजा के न केवल भौतिक उत्थान बल्कि आध्यात्मिक उत्थान की ओर भी ध्यान दिया और उसका यह मानना था कि राजा जो अपनी प्रजा है उसके नैतिक जीवन के लिए भी उत्तरदायी है और उसके द्वारा दिग्विजय के स्थान पर जो धर्म विजय की नीति को अपनाया गया, इसीलिए उसे महान की संज्ञा दी गई। अशोक ने अपनी प्रजा के नैतिक आचरण के लिए धम्म को प्रचारित किया। धम्म शब्द जो है उसका प्रयोग मुख्य रूप से अशोक द्वारा स्थापित धर्म के लिए विभिन्न जो उसकी राजाज्ञाएं थी उन पर किया गया है। अशोक के धम्म के बारे में जो इतिहासकार हैं उनके अलग-अलग मत हैं और सब इस बात को स्वीकार करते हैं कि वास्तव में अशोक का धम्म उसकी प्रजा के आध्यात्मिक उत्थान के लिए था। कुछ इतिहासकारों का यह मानना है कि अशोक का धर्म वास्तविक रूप में एक राजधर्म था जिसे एक कोड ऑफ कंडक्ट के रूप में जाना जा सकता है और किसी भी राजा के द्वारा अपनी प्रजा से जो आचरण है, जो अपेक्षित आचरण है, उसको नियमबद्ध करके उसे लोगों के लिए इस प्रकार से बनाया गया कि लोग अपने नैतिक जीवन को सुधार सकें। और इस प्रकार से इसे कुछ इतिहासकार जिनमें डॉक्टर फ्लीट प्रमुख हैं, उनका यह मानना है कि अशोक का धम्म वास्तव में राजधर्म था। एक अन्य मत के अनुसार इतिहासकारों का यह मानना है कि अशोक का धम्म सार्वभौम धर्म था, अर्थात पूरी प्रजा के लिए, सभी लोगों के लिए ऐसी बातों का समावेश था जिसमें सभी धर्मों की अच्छाइयों को समावेशित किया गया था और लेकिन इसके बावजूद किसी भी एक धर्म से वह प्रभावित नहीं था। मूल रूप से सभी धर्मों की जो अच्छाइयाँ हैं उन्हें शामिल करके एक धर्म स्थापित किया गया था और डॉक्टर विंसेंट ए स्मिथ मुख्य रूप से इस सिद्धांत को मानते हैं और इस बात को स्वीकार करते हैं कि सभी धर्मों की अच्छी बातों के होते हुए भी किसी भी एक धर्म से अशोक का धर्म प्रभावित नहीं था। एक तीसरा मत है जिसके अनुसार यह स्वीकार किया जाता है कि अशोक का धम्म वास्तव में बौद्ध उपासक धर्म था, अर्थात बौद्ध धर्म में जो गृहस्थों के लिए धर्म बनाया गया था, वही धर्म अशोक का धम्म था। और इस मत के समर्थन में मुख्य रूप से डॉक्टर भंडारकर का नाम लिया जा सकता है, जिनका ये मानना है कि अशोक का धम्म बौद्ध धर्म से प्रभावित था और उसी की बातों का समावेश अशोक के धम्म में किया गया है। अशोक के धम्म को या इसके नियमों को दो भागों में बांटा जा सकता है। एक इसका सकारात्मक रूप और दूसरा इसका निषेधात्मक रूप। सकारात्मक रूप से मतलब है कि ऐसे नियम जो कि लोगों को पालन करने चाहिए और इसमें जो सबसे प्रमुख नियम था वे सत्य और अहिंसा के थे और बड़े सरल नियम हैं कि सभी मनुष्यों को हमेशा सत्य बोलना चाहिए, सच का प्रयोग करना चाहिए और किसी भी प्रकार की हिंसा से उन्हें दूर रहना चाहिए। और क्योंकि उस समय जो बलि थी, पशु बलि थी, वह दी जाती थी तो इसीलिए अशोक ने मुख्य रूप से पशु बलि के विरुद्ध नियम बनाए और एक उसने सूची भी बनाई जिसमें ऐसे पशु पक्षियों को शामिल किया गया था जिनकी बलि को निषिद्ध माना गया। इस प्रकार से पशुओं की बलि के विरुद्ध और अन्य प्रकार की किसी भी हिंसा के विरुद्ध अशोक के द्वारा नियम स्थापित किए गए। सभी लोगों के प्रति, न केवल मनुष्य बल्कि पूरे प्राणी मात्र के प्रति दया का भाव अशोक के धर्म में बताया गया था और दान के महत्व को इसमें बताया गया था। एक महत्वपूर्ण बात जो कि अशोक के धर्म में शामिल थी, वह थी अपने से बड़े लोगों की, अर्थात माता पिता, गुरु और जितने भी बड़े लोग हैं परिवार में या आस पड़ोस में, उन सभी लोगों का उचित सम्मान किया जाना और इसी को पूर्ण करने के लिए यह अपेक्षित था कि जो भी बड़े लोग हैं वे छोटे लोगों को प्रेम भाव से, समभाव से, समान भाव से रखें, ताकि पूरी तरह से जो परिवार है और समाज है उसमें एक बैलेंस को स्थापित किया जा सके।
इसके अलावा शुद्धि के ऊपर भी अशोक के धम्म में बल दिया गया था और सभी प्रकार के इन सत्कर्मों के करने से माना गया था कि मनुष्य की शुद्धि अपने आप ही हो जाती है। और इसमें एक और जो महत्वपूर्ण बात थी, वो थी पूरे प्राणी मात्र के लिए कल्याण की भावना, जिसे बहुकल्याण कहा जा सकता है और इसे बहुकथान भी कहा जाता है। तो इस प्रकार से मूल रूप से जितने भी विभिन्न धर्मों के जो भाव थे, उन्हें सम्मिलित करके बौद्ध धर्म में जो अशोक का धर्म था, उसमें शामिल किया गया। अशोक के धर्म में जो निषेधात्मक रूप था, उसमें ऐसी बातों को शामिल किया गया जो कि मनुष्य के द्वारा नहीं की जानी चाहिए और समस्त ऐसे कार्य जो कि गलत माने जाते थे, उन्हें पाप कर्म माना गया। इसीलिए महत्वपूर्ण था कि मनुष्य में पापहीनता होनी चाहिए और पापहीनता में हम सभी प्रकार के जितने भी दोष हैं मानव के स्वभाव में, उन्हें पाप रूप में शामिल कर सकते हैं और इस प्रकार के जितने भी दोष हैं, उन सब का परित्याग करना अशोक के धम्म में शामिल था। इसीलिए यह अपेक्षा की गई थी कि कोई भी मनुष्य क्रोध न करे और किसी भी प्रकार से अपने ऊपर दंभ या अभिमान या घमंड का भाव नहीं रखे। लोगों से किसी भी प्रकार की ईर्ष्या जो है वो नहीं करे और विचारों में और अपने कर्मों में किसी भी प्रकार से उग्र न हो और इस प्रकार से अपने क्रोध पर संयम रखकर बिना मान के रहते हुए लोगों से ईर्ष्या नहीं करे, क्योंकि इन्हीं सब अवगुणों से समाज में पाप कर्म होता है और यदि पाप कर्म से बचना है तो मनुष्य को इन सब भावों से भी बचना होगा। वास्तव में यदि देखा जाए तो अशोक का धम्म समस्त ऐसी बातों को हटाने के लिए था जो कि कर्मकांड से संबंधित थी। अर्थात धर्म में यदि जो भौतिक कार्य किया जाता था या विभिन्न प्रकार के ऐसे कार्य किए जाते थे जिन्हें फिज़िकली करना आवश्यक होता था, उनके लिए यह माना गया कि उन्हें त्यागा जाए, क्योंकि विभिन्न धर्मों के जो कर्मकांड हैं वे अलग अलग होते हैं और इन्हीं के अलग अलग होने से सभी धर्मों में जो विभिन्नता है वह आती है और इन्हीं कर्मकांडों के करने से अलग अलग धर्म होने के कारण आपस में कटुता का भाव भी उत्पन्न होता है। इसीलिए अशोक ने सभी प्रकार से सभी कर्मकांडों को हटाने का हटाने के ऊपर उसने बल दिया।
और उसका प्रयास यह था कि सभी धर्मों के जो आचारमूलक पक्ष हैं, उनको सम्मिलित किया जाए और अशोक के धर्म के ये विभिन्न तत्व थे, क्योंकि आचारमूलक जो पक्ष है, इसे जो शब्द है आचारमूलक पढ़ा जाए, आचारमूलक जो पक्ष हैं, वे सभी धर्मों में समान होते हैं और इनमें किसी भी प्रकार का अधिक भेद नहीं होता है और सभी धर्मों में समान होने के कारण से सभी धर्मों में समानता की भावना उत्पन्न होती है। इसीलिए अशोक के धर्म में आध्यात्म के ऊपर अधिक बल दिया गया था। अशोक ने अपनी वाणी पर भी संयम रखने के लिए कहा था और किसी भी धर्म की निंदा नहीं करने पर उसके द्वारा बल दिया गया था। इस प्रकार से अशोक का धर्म वास्तविक रूप में समस्त प्राणी मात्र के कल्याण के लिए था, जिसमें सभी लोगों के कल्याण पर बल दिया गया था।